नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video के माध्यम से हम Electrical Drawing बनाना सीखेंगे। दोस्तों, यहाँ पे आप Electrical symbols कुछ देख रहे हैं। इन्हीं सभी Electrical सिंबल का उपयोग करके आज हम electrical circuit को ड्रॉ करेंगे। तो दोस्तों देखिए, हमारे पास में एक फ्यूज है और एक एनसी पुश बटन, एक एनओ पुश बटन और ओवरलोड रिले का एनसी कॉन्टैक्ट और एनओ कॉन्टैक्ट है। ठीक है, हमारे पास एक हूटर भी है और एक पावर कॉन्टैक्टर जिसमें एक एनओ कॉन्टैक्ट है और एक एनसी कॉन्टैक्ट है, और हमारे पास में एक ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट भी है जिसमें तीन एनओ कॉन्टैक्ट और एक एनसी कॉन्टैक्ट है। ठीक है, और एक हमारे पास Indication Lamp है जो कि हम ट्रिप Indication Lamp के लिए यूज़ करेंगे। तो दोस्तों, इन्हीं सभी Electrical इक्विपमेंट का यूज़ करके हम एक सर्किट डायग्राम को ड्रॉ करेंगे। तो देखिए दोस्तों, सर्किट डायग्राम ड्रॉ करने के लिए हमारे पास कोई लॉजिक होना चाहिए, यानी कि हमें किस Electrical इक्विपमेंट को चालू करना है, बंद करना है, किस कंडीशन में ऑपरेट होना चाहिए, उन सभी चीज़ों के लिए एक लॉजिक बनाना होता है। ठीक है, उस लॉजिक के हिसाब से हम सर्किट को ड्रॉ करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देखिए हम यहाँ पर एक लॉजिक को इमेजिन करते हैं। तो मान लेते हैं कि हमारे पास में यहाँ पर दो मोटर हैं। दोस्तों, ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो ये एयरफैन का स्ट्रक्चर है। ठीक है, इस एयरफैन में दो मोटर लगाया गया है। ठीक है, एक ये वाली मोटर और दूसरा ये वाली मोटर। ठीक है, यहाँ पर एक मोटर है। ठीक है दोस्तों, अभी देखिए इन दोनों मोटर के लिए हम सर्किट डायग्राम को ड्रॉ करेंगे। तो दोस्तों इसके लिए हम चार लॉजिक को इमेजिन करते हैं। ठीक है, तो पहला लॉजिक हमारा क्या होगा कि इन दोनों मोटर के लिए हमें अलग-अलग STARTER को ड्रॉ करना है। ठीक है, यानी कि एक STARTER इसके लिए और दूसरा STARTER इसके लिए। ठीक है, उसके बाद से इन दोनों मोटर को हम इंटरलॉक करेंगे आपस में। उसके बाद से यदि इन दोनों में से कोई भी मोटर एक ट्रिप हो जाता है तो दूसरा वाला मोटर ऑटोमेटिकली चालू हो जाना चाहिए। ठीक है दोस्तों, उसके बाद यदि कोई मोटर ट्रिप होता है तो उसका एक अलार्म भी जनरेट होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसके लिए हम सर्किट डायग्राम को ड्रॉ करते हैं। तो दोस्तों लॉजिक के हिसाब से हमें सबसे पहले इन दोनों मोटर के लिए अलग-अलग STARTER को ड्रॉ करना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम कोई भी STARTER का उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि dual starter, star delta starter, soft starter, auto transformer starter, या फिर हम इनको बीएफडी के द्वारा भी चला सकते हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पर ड्यूअल STARTER के द्वारा कंट्रोल wiring करके दिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों, दोस्तों कोई भी Electrical Drawing ड्रॉ करने के लिए हमें दो लाइनों की जरूरत पड़ती है। पहला लाइन हमारा फेस के लिए होगा और दूसरा लाइन न्यूट्रल के लिए। इन दोनों लाइनों के बीच ही हम कंट्रोल सर्किट को ड्रॉ करते हैं। ठीक है, अब देखिए, अब हमें इन दोनों मोटर को चलाना है। ठीक है, तो इनको स्टार्ट करने के लिए हम क्या करते हैं कि कॉन्टेक्टर का यूज़ करते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारे पास में एक पावर कॉन्टेक्टर है। ठीक है, ये वाली, इस कॉन्टेक्टर का उपयोग करके हम सर्किट को ड्रॉ करेंगे। तो दोस्तों वैसे तो आपको DOL Starter का कंट्रोल wiring आता ही होगा। दोस्तों यदि आपको DOL Starter का कंट्रोल wiring नहीं आता तो दोस्तों उसके लिए मैंने दो तीन वीडियो बनाया हूँ, उन वीडियो को आप देख के DOL Starter का कंट्रोल wiring सीख सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली DOL Starter का सर्किट डायग्राम को ड्रॉ कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, दोस्तों यदि आपको DOL Starter बनाना नहीं आता तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके DOL Starter किस प्रकार से बनाते हैं उसको सीख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक DOL Starter बना दिया हूँ। ठीक है, तो चलिए देखिए हमारे लॉजिक के हिसाब से हमें यहाँ पर दो STARTER ड्रॉ करना था। ठीक है, एक STARTER तो हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है। ठीक है, अब हमें एक और STARTER चाहिए, तो हम यहाँ पे सिंपली इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मैं यहाँ से इनको कॉपी कर लेता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास दो STARTER हो गया। ठीक है, तो पहला लॉजिक यह था कि हमें इन दोनों मोटर के लिए अलग-अलग STARTER को ड्रॉ करना है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे दो अलग-अलग STARTER बना दिया है। ठीक है, अब देखिए हमारा दूसरा लॉजिक क्या कहता है कि इन दोनों मोटर को आपस में इंटरलॉक करना है। इंटरलॉक का मतलब यह है दोस्तों कि यदि किसी कारण से ये वाला मोटर रनिंग कंडीशन में है तो ये वाला मोटर चालू नहीं होना चाहिए। हम स्टार्ट कमांड भी देते हैं तब भी ये वाला मोटर चालू नहीं होना चाहिए। ठीक है, और यदि ये मोटर रनिंग कंडीशन में है तो ये वाला मोटर स्टार्ट नहीं होना चाहिए। ठीक है, यानी कि एक टाइम पे केवल एक मोटर रनिंग कंडीशन में होना चाहिए। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, देखिए यहाँ पर जो कॉन्टेक्टर थे इनमें ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक एनओ कॉन्टैक्ट था और एक एनसी कॉन्टैक्ट था। ठीक है, तो ये जो एनओ कॉन्टैक्ट था तेरह और चौदह नंबर टर्मिनल वाली, उसको हमने होल्डिंग सर्किट में यूज़ कर लिया था। ठीक है, अब हमारे पास में ये एनसी कॉन्टैक्ट बच गया। ठीक है, तो इस एनसी कॉन्टैक्ट को हम कॉपी कर लेते हैं। ठीक है, और यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पर दोस्तों हमने दो कॉन्टेक्टर यूज़ किया है, तो इन दोनों कॉन्टेक्टर को हम नाम दे देते हैं। ठीक है, इस कॉन्टेक्टर को हम के वन नाम दे देते हैं। ठीक है, और दूसरे वाले कॉन्टेक्टर को के टू। ठीक है दोस्तों, आप देखिए यहाँ पर हमने के वन लिखा है, तो इस कॉन्टेक्टर का होल्डिंग सर्किट हमने यहाँ पे यूज़ किया है, तो यहाँ पर भी हमें के वन लिखना है। ठीक है, जिससे हमें मालूम चल जाए कि ये जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो किस कॉन्टेक्टर का है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों सेम चीज़ यहाँ पे करेंगे कि यहाँ पे जो होल्डिंग सर्किट बनाया गया था वो के टू कॉन्टेक्टर का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट यूज़ किया गया। अब हमारे पास में ये जो कॉन्टेक्टर था उसका एन सी कॉन्टैक्ट है। ठीक है, इस कॉन्टैक्ट को हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए अब यदि हमें इन दोनों कॉन्टेक्टर को आपस में इंटरलॉक करना है तो हम क्या करते हैं दोस्तों, देखिए यहाँ पर हमारे पास दो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है। ठीक है, एक हमारा के टू का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है और दूसरा के वन का। ठीक है दोस्तों, अब देखिए हमें कैसे इन दोनों को यूज़ करना है। देखिए तो ये जो हमारा के वन का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है इसको हम के टू के सर्किट में यूज़ करेंगे। ठीक है दोस्तों, हम इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। और जो K2 का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट था उसको हम K1 के सर्किट में कनेक्ट कर देंगे। अब आप देखिए दोस्तों, यदि हमारा K1 motor running condition में है तो ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसके जितने भी ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट होंगे वो चेंज होते हैं, ठीक है। यानी कि जब हमारा ये कॉन्टेक्टर ऑन होगा तो हमारा जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है यानी कि एनओ कॉन्टैक्ट एनसी बन जाती है और एनसी कॉन्टैक्ट एनओ बन जाती है, ठीक है दोस्तों। तो इसी का बेनिफिट उठाते हुए हम यहाँ पर इन दोनों का इंटरलॉकिंग किए हैं। देखिए कैसे काम करेगा। आप मान लो कि हमारा ये वाला कॉन्टेक्टर ऑन है, ठीक है, के वन, तो के वन जब ऑन होगा तो के वन का जो एनसी कॉन्टैक्ट था वो एनओ बन जाएगा, ठीक है, और जो एनओ कॉन्टैक्ट था वो एनसी बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे यदि ये वाला एनओ बन जाएगा तो इसका जो पावर सर्किट है वो ब्रेक हो जाएगा, यानी कि पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा, जिसके कारण से यदि हम यहाँ पे स्टार्ट कमांड भी देते हैं तो जो पावर सप्लाई है वो केवल यहाँ तक पहुँच पाएगा, इसके आगे पहुँच नहीं पाएगा, क्योंकि ये हमारा कॉन्टेक्टर ऑन है और यहाँ पर ये जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो एनओ बन चुका है, ठीक है। ये कब तक एनओ रहेगा? जब तक हमारा कॉन्टेक्टर ऑन है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर सेम चीज़ होता है, एनओ कॉन्टैक्ट एनसी बन जाता है जब हमारा कॉन्टेक्टर ऑन होती है। अब देखिए यहाँ पर हमारा दूसरा जो लॉजिक था वो कंप्लीट हो चुका है, यानी कि हमें इन दोनों मोटर को इंटरलॉक करना था आपस में, तो हमने यहाँ पर इंटरलॉकिंग कर दिया। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। दोस्तों मैं टारगेट करता हूं कि इस video पे 100 लाइक और 100 कमेंट का, ठीक है दोस्तों। यदि इस video पे 100 लाइक और 100 कमेंट आता है तो मैं आपके लिए ऐसे और भी वीडियो बनाऊंगा और बहुत ही अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन करूंगा कि किस प्रकार से हम अपने mind से Electrical circuit को ड्रॉ करेंगे, यानी कि हमें किसी भी गूगल का हेल्प लेने की जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। जैसे मैं आपको बोलता हूं कि इसका सर्किट ड्रॉ करना है तो आप तुरंत ही आपके mind से सर्किट को ड्रॉ कर दोगे, ठीक है दोस्तों, बिना किसी गूगल का हेल्प लिए। तो प्लीज़ इस video पर लाइक और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तीसरा लॉजिक ये है कि यदि किसी कारण से हमारा जो ये वाला मोटर है वो किसी कारण से ट्रिप होता है तो तुरंत ही दूसरा वाला मोटर अपने आप स्टार्ट हो जाना चाहिए, ठीक है। सेम चीज़ दूसरे वाले मोटर के साथ भी होगा। यदि किसी कारण से ओवरलोड पे ये वाली मोटर ट्रिप होती है तो हमारा ये वाला मोटर जो है वो स्टार्ट हो जाना चाहिए ऑटोमेटिकली, ठीक है। यानी कि हमें कोई भी स्टार्ट कमांड नहीं देना है, जैसे ही ये वाला मोटर ट्रिप हुआ तुरंत ही ये वाला मोटर ऑन हो जाना चाहिए। तो इसके लिए हम कैसे सर्किट बनाएंगे उसके बारे में भी देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे ट्रिप लिखा गया है, यानी कि जब हमारा मोटर ट्रिप होगा तब दूसरा मोटर स्टार्ट होना चाहिए, यानी कि जो हम सर्किट ड्रॉ करेंगे वो ओवरलोड रिले के द्वारा सर्किट ड्रॉ करेंगे, क्योंकि ओवरलोड रिले ही मोटर को ट्रिप कराता है ओवरलोड कंडीशन में, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो ओवरलोड रिले था उसका एनओ कॉन्टैक्ट और एनसी कॉन्टैक्ट हमारे पास में था, ठीक है। तो हमने यहाँ पर एनसी कॉन्टैक्ट जो था वो DOL Starter के सर्किट में ऑलरेडी ड्रॉ कर दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 95 नंबर टर्मिनल और 96 नंबर टर्मिनल वो हमने यूज़ कर लिया, ठीक है। 95 नंबर टर्मिनल और 96 नंबर टर्मिनल ओवरलोड रिले का एनसी कॉन्टैक्ट होता है और 97 नंबर टर्मिनल और 98 नंबर टर्मिनल ओवरलोड रिले का एनओ कॉन्टैक्ट होता है। तो इसी ओवरलोड रिले का एनओ कॉन्टैक्ट को हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। ओवरलोड रिले के द्वारा ही हमें मोटर को स्टार्ट कराना है, ठीक है। तो हम सबसे पहले यहाँ पर एनओ कॉन्टैक्ट को यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। एनओ कॉन्टैक्ट क्यों यूज़ कर रहे हैं दोस्तों, देखिए जब हमारा मोटर नॉर्मल कंडीशन होता है यानी कि कोई भी ओवरलोड नहीं होता है तो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट एनओ ही रहता है, ठीक है, और एनसी कॉन्टैक्ट हमेशा एनसी रहेगा। लेकिन जैसे ही हमारा मोटर ओवरलोड पे ट्रिप होता है तो जो हमारा एनसी कॉन्टैक्ट होता है वो एनओ बन जाएगा, ठीक है, और एनओ वाला कॉन्टैक्ट एनसी बन जाती है। तो जैसे ही हमारा एनओ कॉन्टैक्ट एनसी बनता है तो इसका जो पावर सप्लाई है वो आगे फ्लो होने लगेगा। तो अब जब इससे आगे पावर सप्लाई फ्लो होगा तो हम इसको सीधे ही कॉन्टेक्टर के के टू को सप्लाई दे सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें ओवरलोड रिले का अलार्म सर्किट भी यूज़ करना है, ठीक है। अभी हमें अलार्म भी बनाना है तो ओवरलोड रिले का एनओ कॉन्टैक्ट ही यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि अलार्म कब आना चाहिए, जब हमारा मोटर ट्रिप होता है, ठीक है। तो यानी कि हमें दो सर्किट बनाना पड़ेगा एनओ कॉन्टैक्ट के द्वारा। तो देखिए दोस्तों, यदि हमें दो सर्किट बनाना है तो हम यहाँ पर एक ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर का यूज़ कर लेंगे। तो हमारे पास में एक ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है ये वाली, ठीक है। तो इसको हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों, और हमारे सर्किट में पेस्ट कर देते हैं। अब इसको हम क्या करेंगे, सर्किट के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर था उसके ए टू को हमने न्यूट्रल सप्लाई दे दिया। अब ए वन को हमें फेज सप्लाई पहुंचाना है। फेज सप्लाई कहाँ से पहुंचाएंगे दोस्तों, जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है ओवरलोड रिले का, उसके द्वारा हम इस कॉन्टेक्टर को पावर सप्लाई पहुंचाएंगे, ठीक है। तो इसका, इसका connection के लिए हम क्या करेंगे, 98 नंबर टर्मिनल को ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। ये जो हमारा ओवरलोड रिले का एनओ कॉन्टैक्ट है इसको पावर सप्लाई पहुंचाने के लिए हम हमेशा पावर सप्लाई फ्यूज के नीचे से लेंगे, ठीक है, यानी कि इस पॉइंट से लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हमने फ्यूज के नीचे से पावर सप्लाई को लेके 97 नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया, ठीक है दोस्तों। देखिए हमने यहाँ से पावर सप्लाई क्यों लिया दोस्तों, जब हमारा मोटर ओवरलोड कंडीशन में ट्रिप होता है तो ये वाला जो कॉन्टैक्ट था वो ओपन हो जाएगा, ठीक है, जिसके कारण से पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा। अब यदि ये वाला सप्लाई हम यहाँ से लेते हैं तो ये जब ओवरलोड कंडीशन में ट्रिप होता है तो पावर सप्लाई यहाँ पे फ्लो नहीं हो पाता, ठीक है। इसीलिए हमने क्या किया, ओवरलोड रिले के ऊपर से पावर सप्लाई लिए, ठीक है। तो दोस्तों अब हमें लॉजिक के हिसाब से जब हमारा मोटर ट्रिप होता है तो दूसरा वाला मोटर स्टार्ट हो जाना चाहिए, यानी कि ये जो हमारा दूसरा STARTER है उसको स्टार्ट कमांड ऑटोमेटिकली मिल जाना चाहिए जैसे ही हमारा मोटर ओवरलोड कंडीशन में ट्रिप होता है। अब जब हमारा मोटर ट्रिप होता है तो क्या होगा, ये वाला ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर पिकअप हो जाएगी, ठीक है। और इसके पिकअप होने से इसके जितने भी ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट होंगे जैसे कि एनओ कॉन्टैक्ट और एनसी कॉन्टैक्ट वो चेंज होंगे, एनसी कॉन्टैक्ट एनओ बन जाएंगे और एनओ कॉन्टैक्ट एनसी बन जाते हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों ये जो हमारा STARTER था इसके लिए हमने ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट यूज़ कर लिया, ठीक है। तो सेम चीज़ हम इस STARTER के लिए भी कर देंगे। तो यहाँ पे हम सिंपली इसको कॉपी पेस्ट कर देते हैं जिससे हमारा टाइम बच जाए, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हम इसको कॉपी कर दिए, पेस्ट कर दिए, ठीक है, और इसको हम connection कर देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इन दोनों STARTER के लिए हमने सेम टू सेम connection कर दिया, ठीक है। यानी कि जैसे ही हमारा मोटर ओवरलोड कंडीशन में ट्रिप होता है तो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट दोनों का ऑन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, जो हमारा तीसरा लॉजिक है वो ये कहता है कि यदि किसी कारण से हमारा मोटर ट्रिप होता है तो दूसरा मोटर स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है। तो स्टार्ट कमांड के लिए हम हमेशा एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर था इसका एनओ कॉन्टैक्ट हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर था उसका तीन एनओ कॉन्टैक्ट है, ठीक है। तो इसमें से हम एक ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट यूज़ कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमने तेरह नंबर टर्मिनल और चौदह नंबर टर्मिनल इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर का यूज़ किया, ठीक है दोस्तों। दोस्तों हमें यहाँ पर इस कॉन्टैक्टर को स्टार्ट करने का लॉजिक बनाना है, ठीक है। इसको ऑन करने के लिए हम क्या करेंगे कि इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर को इस स्टार्ट पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों यदि हम कोई स्टार्ट कमांड के लिए सर्किट बना रहे हैं तो उसे हमें स्टार्ट पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट करना होता है, ठीक है। और यदि हम स्टॉप के लिए सर्किट बना रहे हैं तो उसको हम सीरीज में कनेक्ट करेंगे स्टॉप पुश बटन के, ठीक है दोस्तों। अब ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है इसको पावर सप्लाई दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट था तेरह नंबर टर्मिनल, उसको हमने यहाँ से पावर सप्लाई लेके कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसका नाम लिख देते हैं जिससे हमें कंफ्यूजन ना हो कि कौन सा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट किसका है, ठीक है। तो इस सबसे पहले हम इस कॉन्टैक्टर का नाम लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसका नाम के वन डैश ए कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। यानी कि के वन कॉन्टेक्टर का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट हमने यहाँ पे यूज़ किया, ठीक है। इस कॉन्टेक्टर का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं तो इसको हम नाम दे देते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने इस ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर का नाम भी लिख दिया, ठीक है। अब देखिए ये जो चौदह नंबर टर्मिनल है उसको भी पावर सप्लाई देना है, तो मैं यहाँ से इसको कॉपी पेस्ट करके इसके सर्किट के साथ कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। नॉर्मल कंडीशन में यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो नहीं होगा क्योंकि ये हमारा जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो ऑफ रहता है, ठीक है। कब ऑन होगा? जब हमारा मोटर ट्रिप होता है, ठीक है। जैसे ही हमारा मोटर ट्रिप होता है तो ये जो ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर था वो ऑन हो जाएगा और इसके ऑन होने से इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो एनओ से एनसी बन जाएगा, ठीक है। जैसे ही एनसी बनेगा इसका पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होके इस कॉन्टेक्टर में चला जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हमने इस ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर का नाम नहीं लिखा है तो इसका भी नाम लिख देते हैं, के टू का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, ठीक है। तो मैंने यहाँ के टू डैश ए लिख दिया, ठीक है दोस्तों, यानी कि के टू का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, ठीक है दोस्तों। जब हमारा ये वाला मोटर ट्रिप होता है तो ये वाला भी STARTER स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए भी हम सेम टू सेम एक सर्किट बना देंगे, ठीक है, जैसा कि हमने यहाँ पे बनाए थे, ठीक है। तो मैं सिंपली यहाँ से इन सभी को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर हमने इस मोटर को स्टार्ट करने के लिए इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर का उपयोग कर लिया, ठीक है। यहाँ पर हम इसका नाम चेंज कर देते हैं, ये हमारा के टू का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर दोनों के लिए सेम टू सेम सर्किट बना दिया है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि हमारा तीसरा लॉजिक कह रहा था कि यदि किसी कारण से हमारा एक मोटर ट्रिप होता है तो दूसरा मोटर ऑन हो जाना चाहिए, तो उसके लिए हमने यहाँ पर सर्किट बना दिया है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जब ये ओवरलोड रिले ट्रिप होता है तो इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है वो चेंज होते हैं, ठीक है। जैसे ही हमारा मोटर ट्रिप होता है तो पंचानवे नंबर टर्मिनल ओपन हो जाएगा और संतानवे अंठानवे डबल टर्मिनल जो है वो एनसी बन जाते हैं, ठीक है। एनसी बनने पे क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होने लगेगा, ठीक है, और फ्लो होने के इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट में चली जाती है, ठीक है। जैसे ही इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट में पावर सप्लाई आती है तो इसका जो इतने भी ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट हैं, जैसे कि ये चारों के चारों, ठीक है, ये जितने भी ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट हैं वो चेंज होंगे, ठीक है। तो हमने इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर का एक ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट यहाँ पे यूज़ किया था, ठीक है। तो जैसे ही ये वाला ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट चालू होती है तो ये एनओ से एनसी बन जाएगा। एनसी बनने पे क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से आते हुए इस कॉन्टेक्टर में चली जाती है, ठीक है, और ये जो कॉन्टेक्टर है वो ऑन हो जाएगी। जैसे ही हमारा ये वाला मोटर ट्रिप हुआ तुरंत ही ये वाला चालू हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। सेम टू सेम ये वाला सर्किट भी वर्क करेगा। तो किसी कारण से यदि हमारा ये वाला मोटर ट्रिप होता है तो ये वाला STARTER स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि दूसरा वाला मोटर स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, चौथे नंबर का जो लॉजिक है वो ये कहता है कि यदि किसी कारण से कोई भी मोटर ट्रिप होता है तो एक अलार्म जनरेट होना चाहिए, ठीक है। तो अलार्म के लिए हमें एक हूटर का प्रयोग करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमारे पास में एक हूटर है, ठीक है, तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं और हमारे इस सर्किट में पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, हमें इन दोनों STARTER के लिए हूटर का प्रयोग करना है। तो एक हूटर हम यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे और दूसरा हूटर यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। अभी इसको थोड़ा सा मैं आगे खिसका देता हूँ दोस्तों, जिससे थोड़ा सा दिक्कत ना हो। अब देखिए हमारे पास में दो हूटर मिल गए। ये जो हमारा हूटर है वो इस मोटर के ट्रिप होने पे बजना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो इसको पावर सप्लाई भी हम इस कॉन्टेक्टर का एनओ कॉन्टेक्ट को यूज करके देंगे, ठीक है दोस्तों। हम यहाँ पे 33 और 34 नंबर वाला टर्मिनल जो है उसको यूज कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमें दो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट चाहिए, ठीक है, एक इसका ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट और दूसरा इसका ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। अभी इसको थोड़ा सा मैं रोटेट कर देता हूँ जिससे कि आसानी से हम सर्किट में कनेक्ट कर सकें, ठीक है दोस्तों। अब हमारे पास में दो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट हैं, ठीक है। तो इसका भी हम नाम लिख देते हैं यहाँ पे, जिससे कंफ्यूजन ना हो। के वन का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट ये है, ये वाला ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट हमारा इस कॉन्टेक्टर का है, ठीक है। तो इसका भी हम नाम लिख देते हैं यहाँ पे। यहाँ पर हमने इन दोनों का नाम लिख दिया हूँ, ठीक है दोस्तों। अब देखिए ये जो हमारा हूटर है वो कब बजना चाहिए, जब हमारा मोटर ट्रिप होता है, ठीक है। तो ट्रिप होने पे ये ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट चेंज होता है और तो इसके चेंज होने से ये वाला हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट ऑन हो जाती है और इसका ऑन होने पे हमारा जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट था वो ऑन होगा और ये हूटर को चालू कर देगा, ठीक है। तो इसको हम इसके सीरीज में कनेक्ट कर देंगे, यानी कि हूटर के सीरीज में हम इस ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट को कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे इसको ले लिए, ठीक है, इसका पावर सप्लाई को connection कर देते हैं। यहाँ पर हमारा जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट था उसको हमने हूटर के साथ सीरीज में कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा 33 नंबर का टर्मिनल है उसको हम यहाँ से कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, यानी कि फ्यूज के आउटगोइंग वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पर हमारा जो हूटर था उसको हमने इसके ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट के द्वारा सीरीज में कनेक्ट कर दिया, ठीक है। आप देख सकते हैं दोस्तों, जब ये ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर ऑन हो तो इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनसी बन जाएगा और पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए हूटर में चली जाएगी, जिससे हमारा जो हूटर है वो अलार्म जनरेट करने लगेगा, ठीक है। सेम टू सेम सर्किट हम इस STARTER के लिए भी बना देंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम सीधा ही कॉपी पेस्ट कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये जो हमारा कॉन्टैक्ट है वो इस कॉन्टेक्टर का है, तो इस कॉन्टेक्टर का नाम के टू ए है, तो यहाँ पर हमने के टू ए लिख दिया, ठीक है दोस्तों, जिससे हमें आसानी से पता चल जाए कि ये के टू ए का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, ठीक है दोस्तों।
तो यहाँ पर चौथा लॉजिक ये था कि हमें यहाँ पे एक अलार्म जनरेट करना है जब हमारा मोटर ट्रिप होता है, ठीक है। तो उसके लिए भी हमने एक सर्किट बना दिया, ठीक है। इसके लिए हमने क्या किया कि ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर था उसका एक एनो कॉन्टैक्ट यूज कर लिया और इसको हम अलार्म सर्किट के सीरीज में कनेक्ट कर दिया, ठीक है दोस्तों। अब हमारे पास एक Indication Lamp बच गया, ठीक है। तो इस Indication Lamp को भी कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ से मैंने इसको कॉपी कर लिया और सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर दिया। इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर न्यूट्रल सप्लाई के साथ डायरेक्टली कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसको न्यूट्रल सप्लाई के साथ कनेक्ट कर दिया। दोस्तों यदि इस video पे 100 लाइक और 100 कमेंट आते हैं तो मैं आपके लिए ऐसे बहुत सारे वीडियो बनाऊंगा और उन सभी वीडियो के द्वारा मैं आपको इतना अच्छा एक्सप्लेन करूंगा जिससे आप कोई भी electrical circuit को आपके mind से ड्रॉ करना स्टार्ट कर दोगे, ठीक है दोस्तों। तो प्लीज़ अभी जाके लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमें यहाँ पर Indication Lamp को कनेक्ट करना था, ठीक है दोस्तों। तो हमने यहाँ पे दो Indication Lamp ले लिए, ठीक है। ये जो Indication Lamp है उसको हम ट्रिप इंडिकेशन के लिए यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो लॉजिक है उसके हिसाब से जब मोटर हमारा ट्रिप होता है तो ये ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट ऑन होती है, तो इसी ऑक्सिलरी कॉन्टैक्टर का हम कॉन्टैक्ट यूज करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास में एक और ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट बचे हैं, ठीक है। ये 23 और 24 नंबर का टर्मिनल, तो इसको हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। अब इसका नाम भी लिख देता हूँ जिससे कि हमें कोई कंफ्यूजन ना हो कि ये किस कॉन्टेक्टर का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, ठीक है। तो ये हमारा के वन का ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर है, तो इसको मैं यहाँ पे नाम लिख देता हूँ, ठीक है। अब हमें इसको सर्किट में कनेक्ट कर देता हूँ, तो मैं इसके लिए यहाँ पे इसका connection कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हमारे पास के वन डैश ए का जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट था उसको हमने यहाँ पे यूज कर लिया, ठीक है। सेम टू सेम हमें इसके लिए भी कनेक्ट करना है, तो इसको मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। ये हमारा के टू ए का ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है, ठीक है दोस्तों, यानी कि इसका ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट ये वाली है, ठीक है दोस्तों। अब इसको हम सिंपली पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैं वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। ये जो हमारा Indication Lamp था उसको फेज सप्लाई देने के लिए मैंने सीधे ही ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर का जो 24 नंबर टर्मिनल था उसके साथ कनेक्ट कर दिया, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर इनकमिंग पावर सप्लाई देने के लिए मैं यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करूंगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये जो हमारा ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर था उसको हमने इनकमिंग पावर सप्लाई दे दिया और आउटगोइंग टर्मिनल से हमने Indication Lamp को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। सेम टू सेम हम इस सर्किट में करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको सिंपली कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इस ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर को कनेक्ट कर दिया, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हमारा जो चारों लॉजिक था वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। ये जो हमारा मोटर था उसको स्टार्ट करने का, स्टॉप करने का, इंटरलॉकिंग का, अलार्म का, सब के सब हमने सर्किट को ड्रॉ कर दिया, ठीक है दोस्तों। I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस video को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। दोस्तों इस प्रकार का वीडियो और बनाना हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।